Hello everyone, मेरा नाम Nishit and welcome to crazy GK trick. दोस्तों आज हम देखने वाले हैं find the number of zeros का क्वेश्चन आंसर सेशन। यहाँ पर हमने कंसेप्ट वीडियो देख चुका है और आज का सेशन होने वाला है फाइव सेकेंड चैलेंज। यहाँ पर हम इस टाइप के क्वेश्चंस देखेंगे जो काफ़ी डिफिकल्ट दिखते हैं देखने में, बट ये होते नहीं है। अगर आपको कंसेप्ट पता है तो आप इस टाइप के क्वेश्चंस बहुत आसानी से बना ले जाएंगे। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज के वीडियो की और सबसे पहले देखते हैं आज का पहला क्वेश्चन क्या है। तो देखिए पहला क्वेश्चन क्या लिखा हुआ है, 47 फैक्टोरियल में शून्यकों की संख्या ज्ञात करें। आपको ये बताना है कि 47 फैक्टोरियल में कितने ज़ीरो आने वाले हैं लास्ट में। तो देखिए इस टाइप के क्वेश्चंस का मैंने आपको बहुत सीधा सा तरीका बताया है। क्या करना है आपको, बस ये देखना है कि इसमें कितने पाँच आएंगे। वो कैसे देखेंगे, तो आप यहाँ पर लिखेंगे 47, यहाँ पर इसे आप करेंगे पाँच से डिवाइड। जब आप पाँच से डिवाइड करेंगे तो ये कितनी बार में जाएगा, ये नौ बार में जाएगा। कितनी बार में, नौ बार में। जो भी रिमाइंडर बचेगा उसे भूल जाएं। फिर वापस इसे पाँच से डिवाइड करें, अब कितनी बार में जाएगा, एक बार में जाएगा। जो भी रिमाइंडर आ रहा है उसे भूल जाएं और 47 को छोड़ के जो दो नंबर आए हैं ना, इन दोनों को जोड़ कर लिख दीजिए दस। यानी यहाँ पर आखिरी में कितने ज़ीरो आएंगे, दस ज़ीरो आएंगे, यानी ऑप्शन सी टेन हमारा सही आंसर होगा। I hope आपको ये तरीका समझ में आ गया होगा। नहीं समझ में आया तो दूसरा तरीका भी देख लीजिए। 47 फैक्टोरियल का मतलब क्या होता है, one into two into three into four, इस तरीके से हमें कहाँ तक जाना है, 47 तक मल्टीप्लिकेशन करना है। तो आप यहाँ पर क्या करेंगे, सबसे पहले पाँच देखेंगे, क्योंकि हमें पता है दो तो बहुत बार मिल जाएगा, पाँच जितनी बार मिलेगा उतनी बार ही वो दो के साथ कंबाइन होकर ज़ीरो बना पाएगा। तो हम जो कम मिलेगा उसे ढूंढेंगे। जैसे हमें यहाँ पर पता है कि पाँच यहाँ पर हमें कम मिलेगा, तो हम पाँच यहाँ पर एक आया। फिर जब हम दस पे आएंगे तब भी हमें कितने बार पाँच मिलेगा, एक ही बार मिलेगा। फिर जब हम पंद्रह पे आएंगे तब हमें पाँच एक ही बार मिलेगा। पाँच दिया पंद्रह तो तीन आ गया, पाँच तो एक ही बार मिला। फिर जब हम पच्चीस पर पहुँचेंगे तो यहाँ पर हमें पाँच दो बार मिलेगा। जब हम बीस पे पहुँचेंगे तो यहाँ पर हमें पाँच एक बार मिलेगा। फिर जब हम पैंतीस पर तीस पर पहुँचेंगे, पच्चीस के बाद हाँ ठीक है तीस पर पहुँचेंगे तो यहाँ पर हमें पाँच एक बार मिलेगा। पैंतीस पर पहुँचेंगे तब भी पाँच एक ही बार मिलेगा। चालीस पर पहुँचेंगे तब भी पाँच एक ही बार मिलेगा। बोलिए क्लियर है। पैंतालीस पर पहुँचेंगे तब भी पाँच एक ही बार मिलेगा। तो यहाँ पर हम इसके पाँचों को जोड़ लेंगे कि कितनी बार पाँच आया है। तो यहाँ पर हम देखेंगे कि हमें मिला है एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस बार। तो अब आप खुद सोच लीजिए आपको कौन सी मेथड ज़्यादा बेटर लग रही है, ये वाली या ये वाली। आंसर दोनों में सही आना है, सेम आना है। हम चलते हैं अगले क्वेश्चन पर।
और आगे बढ़ने से पहले आपके लिए एक छोटा सा अपडेट है। देखिए, एप्लीकेशन पर advance maths, M P G K, computer course, English, Hindi और भी बहुत सारे कोर्सेज ऑनलाइन सेक्शन की कैटेगरी में आपको मिल जाएंगे। तो अभी जाकर crazy gktrick की एप्लीकेशन डाउनलोड करें और इन सारे कोर्सेज को अवेल करें। साथ ही साथ जो भी टॉपिक आप यहाँ पर पढ़ते हैं उसकी पीडीएफ आपको crazy gktrick की एप्लीकेशन पर मिल जाएगी। तो आप crazy gktrick की एप्लीकेशन पर पीडीएफ भी डाउनलोड कर सकते हैं। हम चलते हैं सीधा अगले क्वेश्चन पर। अगला क्वेश्चन देखिए क्या लिखा हुआ है, शून्यकों की संख्या ज्ञात करें और क्वेश्चन है 21 into twenty two into twenty three ऐसे करके मुझे 60 तक जाना है। अब देखिए, अगर मैं आपसे बोलता कि 1 into two into three into four ऐसे करके आप 60 तक जाइए, तो आप तो इससे सीधा बोल देते ना कि सर ये 60 फैक्टोरियल है। और 60 फैक्टोरियल को हम बिल्कुल वैसे ही निकालते जैसे हमने पहले निकाला था कि पहले 60 यहाँ लिखते, फिर 5 से डिवाइड करते, फिर ये 12 बार में चला जाता, फिर हम यहाँ पर 5 लिखते, फिर ये 2 बार में चला जाता, फिर 12 2 14 हम यहाँ पर लिख लेते। बट यहाँ पर 1 से नहीं बल्कि 21 से शुरू हुआ है, तो हम इसमें क्या करेंगे, हम इसमें 21 के पहले वाले यानी 1 इंटू टू इंटू थ्री ऐसे करके जो 20 तक है ना उसे हम माइनस कर लेंगे, यानी एक तरीके से मैं बोलूँ तो 20 फैक्टोरियल माइनस कर लेंगे। तो बेसिकली हम कर क्या रहे हैं, हम 60 फैक्टोरियल के जीरोज़ में से 20 फैक्टोरियल्स के ज़ीरो माइनस कर लेंगे तो हमें पता चल जाएगा कि 21 से लेके 60 मल्टीप्लिकेशन करने पर कितने ज़ीरोज़ आएंगे। तो अगर मैं आपसे बोलूँ कि 1 into two into three into four ऐसा करके 20 तक जाना है, यानी 20 फैक्टोरियल के ज़ीरोज़ निकालने हैं, तो 20 फैक्टोरियल के ज़ीरोज़ निकालना आपके लिए बहुत आसान बात होगी। यानी कुल मिलाकर कितने वीडियो आएंगे, ज़ीरोज़ आएंगे, केवल 4 ज़ीरोज़ आएंगे। यहाँ पर टोटल 1 से लेके 60 तक 14 ज़ीरोज़ थे, 1 से लेके 20 तक 4 ज़ीरोज़ थे। तो अगर मुझे 21 से 60 तक निकालना है तो मैं इसमें से 60 में से ये शुरू के 20 माइनस कर दूंगा, यानी कुल मिलाकर 21 से लेके 60 तक में मुझे मिलेंगे 10 ज़ीरोज़, यानी ऑप्शन सी अगेन मेरा सही आंसर हो जाएगा। I hope आपको ये क्वेश्चन समझ में आ गया होगा और बहुत ही ईजी क्वेश्चन था, है कि नहीं। बस आपको सही तरीका बताओ कि इसे कैसे करना है। अगले क्वेश्चन पर आते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए क्या लिखा हुआ है, शून्यकों की संख्या ज्ञात करें। और यहाँ पर ये जो है ना बड़ा डरावना सा दिख रहा है, बस 1 की पावर 1 फैक्टोरियल, 2 की पावर 2 फैक्टोरियल, 3 की पावर 3 फैक्टोरियल। आपको पता है कि यहाँ पर अगर मुझे ज़ीरो बनाने हैं तो मुझे सबसे पहले देखने होंगे 2 और 5, यही तो ज़ीरो बनाते हैं। यहाँ पर भी आप देखेंगे कि 2 तो कई बार मिल जाएगा, है कि नहीं, 5 कम मिलेगा, 5 लेस टाइम्स मिलेगा, तो हम सीधा 5 को ही पकड़ते हैं। 5 कहाँ मिलेगा, एक तो 5 की पावर 5 फैक्टोरियल पे मिलेगा और उसके बाद सीधा 10 की पावर 10 फैक्टोरियल पे मिलेगा। 10 की पावर दस फैक्टोरियल पर मिलेगा। बोलिए क्लियर है? तो यहाँ पर भी मैं इसे क्या लिख सकता हूँ, टू इंटू फाइव। तो बेसिकली मैं कर क्या रहा हूँ कि मैं पाँच की पावर जो है ना, एक ये फाइव फैक्टोरियल और दूसरा जो यहाँ से निकलेगा पाँच की पावर दस फैक्टोरियल, इनको अगर मैं मल्टीप्लिकेशन में लिखूँ तो जब नंबर्स बेस मल्टीप्लिकेशन में होता है और बेस सेम है तो जो पावर्स होती हैं वो ऐड हो जाती हैं, यानी ये कुल मिलाकर हो जाएगा पाँच की पावर पाँच फैक्टोरियल प्लस दस फैक्टोरियल, यानी कुल मिलाकर जीरोस इतने ही आने वाले हैं, यानी ऑप्शन सी अगेन हमारा सही आंसर हो जाएगा। I hope आपको ये क्वेश्चन समझ में आ गया होगा, बहुत ही ईजी क्वेश्चन था। बस आपको इसका ध्यान रखना है कि पाँच की पावर कितनी है, पाँच की पावर पाँच फैक्टोरियल है और यहाँ पर दस ज़रूर है पर दस में भी दो और पाँच है, तो यहाँ पर भी पाँच की पावर दस फैक्टोरियल होगी, दोनों मल्टीप्लिकेशन में है तो पाँच की पावर पाँच फैक्टोरियल प्लस दस फैक्टोरियल हो जाएगी और ऑप्शन सी हमारा सही आंसर हो जाएगा। चलिए अगले क्वेश्चन पर आते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए क्या लिखा हुआ है, शून्यकों की संख्या ज्ञात करें। अब देखिए यहाँ पर आपसे बोला है कि हंड्रेड फैक्टोरियल और टू हंड्रेड फैक्टोरियल दोनों को ऐड करना है। अब आपको पता है कि अगर मैं आपसे बोलूँ कि हज़ार और इसमें जोड़िए आप पंद्रह सौ, ठीक है, इसमें आप जोड़िए पंद्रह सौ। अब मुझे एक बात बताइए, आखिरी में ज़ीरो कितने आएंगे? तो आप बोलेंगे दो ही ज़ीरो आ पाएंगे, क्योंकि ये जो तीसरा ज़ीरो है ये तो पाँच के साथ ऐड होके पाँच बनाएगा। तो आपको जब भी बीच में प्लस का साइन देखे तो ये देखना है कि ज़्यादा कम ज़ीरोज़ किस में है। कम ज़ीरोज़ आप बोलेंगे हंड्रेड फैक्टोरियल में है, है ना। तो बस यही ज़ीरोज़ हैं जो कि यहाँ पर एज it is नीचे आ पाएंगे, बाकी सब नंबर्स हो जाएंगे। तो हम यहाँ पर कुछ नहीं करेंगे, बस हंड्रेड फैक्टोरियल को ही निकाल लेंगे, यानी हंड्रेड फैक्टोरियल को इस तरीके से लिखकर पाँच करेंगे, ये कितना हो जाएगा ट्वेंटी हो जाएगा, फिर पाँच करेंगे ये कितना हो जाएगा चार हो जाएगा। अभी और फर्दर नहीं हो सकता तो कोई बात नहीं, बीस और चार चौबीस ज़ीरो आएंगे। दो सौ फैक्टोरियल में ज़्यादा ज़ीरो होंगे, बात समझ रहे हैं आप? भाई मैं बोल रहा हूँ कि अगर यहाँ पर चार ज़ीरोज़ हैं उसके बाद नंबर लिखा है, बट मैं बोल रहा हूँ यहाँ पर केवल तीन ही ज़ीरोज़ हैं और उसके बाद नंबर लिखा है, तो यहाँ पर इन दोनों को ऐड करने पर ज़ीरोज़ कितने आएंगे, चार आएंगे या तीन आएंगे? तो जिसमें कम ज़ीरोज़ होंगे वही वाले ज़ीरोज़ आएंगे, है कि नहीं? तो यहाँ पर मुझे ग्यारह सौ में या ग्यारह हज़ार में तीन ज़ीरो दिखे ना, तो जिसमें कम ज़ीरोज़ हैं उतने ही ज़ीरोज़ आने वाले हैं। तो हंड्रेड फैक्टोरियल में ज़ीरोज़ भी कम है, तो जितने ज़ीरोज़ हंड्रेड फैक्टोरियल में होंगे वही हमारा आंसर हो जाएगा, यानी ट्वेंटी फोर। ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा। क्लियर? चलिए अगले क्वेश्चन पर आते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए क्या लिखा हुआ है, शून्यकों की संख्या ज्ञात करें। यहाँ पर आपको ज़ीरोज़ निकालना है। अब देखिए ज़ीरो कैसे बनता है, तो दो और पाँच से बनता है। जैसे यहाँ पर अगर आप ध्यान से देखेंगे तो कुछ ज़ीरोज़ तो आपको आंख के सामने दिख रहे हैं, जैसे ये एक ज़ीरो, ये दो ज़ीरो, ये तीन ज़ीरो, ये चार ज़ीरो, ये पाँच ज़ीरो। और उसके बाद आप ध्यान से देखेंगे तो ये जितने भी नंबर्स हैं ना, ये क्या है, ये बेसिकली पाँच के मल्टीप्लिकेशन में ही है। कितने हैं, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस। अगर मैं इन सब में से पाँच कॉमन निकाल लूँ, देखिए ये है फाइव इंटू वन है कि नहीं, फिर ये है फाइव इंटू टू, फिर ये है फाइव इंटू थ्री, फिर यह है फाइव इंटू फोर, अगला नंबर बीस जो है वो क्या है, फाइव इंटू फोर हो जाएगा। इस तरीके से ये मल्टीप्लिकेशन करते गया है फाइव इंटू टेन तक, यानी पाँच कितनी बार आएगा, दस बार तो पाँच आ ही जाएगा, यानी फाइव की पावर टेन तो होना ही होना है। इसके साथ मल्टीप्लिकेशन में है क्या, one into two into three into four, इस तरीके से ये टेन तक जाएगा। बात समझ में आई आपको मैंने क्या किया, यहाँ पर मैंने जो नंबर्स थे ना इनको तोड़ा, फाइव इंटू वन, ये जो नंबर है फाइव इंटू टू दिख रहा है, ये जो नंबर है फाइव इंटू थ्री दिख रहा है, मैंने इन सब में से पाँच को साइड कर लिया। तो पाँच कितनी बार आया था, दस बार आया था, तो पाँच की पावर दस साइड हो गई। अब यहाँ पर मुझे अंदर मल्टीप्लिकेशन में देखना है one into two into three into four, ये टेन तक जा रहा है, यानी कुल मिलाकर मैं इसे सीधा टेन फैक्टोरियल बोल सकता हूँ। अब मुझे बताइए टेन फैक्टोरियल में कितने ज़ीरो आएंगे। टेन फैक्टोरियल का ज़ीरो निकालने का तरीका बहुत ही सिंपल है, पाँच यहाँ पर लिख देंगे दो आ जाएगा। बोलिए क्लियर है, बात समझ में आ रही है। यहाँ पर दो जैसे ही आता है तो अब आप बोल सकते हैं कि यहाँ तो दो ज़ीरो आएंगे, कहाँ पर, यहाँ पर दो ज़ीरो आएंगे, ठीक है। और यहाँ पर कितने आएंगे, तो ये दस पाँच की पावर दस है ही, यानी यहाँ पर ये जो मल्टीप्लिकेशन अंदर जाएगा तो ये आपको कई बार दो भी दे देगा। तो यहाँ पर कुल मिलाकर ये दस और ये दो, कुल मिलाकर बारह ज़ीरोज़ मिलने वाले हैं। कितने, बारह ज़ीरोज़। क्लियर है। चलिए अगले क्वेश्चन पर आते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए क्या लिखा हुआ है, शून्यकों की संख्या ज्ञात करें। यहाँ पर आपको ये सीरीज दी हुई है और इसके ज़ीरोज़ आपको निकालने हैं। अब देखिए ये जो आप सीरीज देख रहे हैं ना, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। यहाँ पर आप अगर सिर्फ पाँच की पावर निकालने जाएंगे तो आंसर गलत हो जाएगा। कैसे, देखिए यहाँ पर मैं इसे बोलता हूँ पाँच इंटू वन, पहले टर्म को लिख रहा हूँ पाँच इंटू वन, दूसरे को लिख सकता हूँ पाँच इंटू टू, तीसरे को लिख सकता हूँ पाँच इंटू थ्री, चौथा चौथा यानी बीस, बीस को क्या लिख सकता हूँ पाँच इंटू चार, फिर लिख सकता हूँ पाँच इंटू पाँच। इस तरीके से मैं दस तक बहुत आसानी से जा सकता हूँ। देखिए मैं आपके लिए लिख रहा हूँ, सिर्फ समझाने के लिए, आपको नहीं लिखना है इतना लंबा है ना, ये मैं आपके लिए लिख रहा हूँ। अब मुझे एक बात बताइए कि यहाँ पर पाँच इंटू दस, हाँ मुझे एक बात बताइए यहाँ पर पाँच कितनी बार आए, तो आप बोलेंगे एक बार, दो बार, तीन बार, चार बार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस। मैंने सिर्फ ये जो पहले टर्म्स थे ना इनको लिए, नहीं तो आप बोलेंगे सर ये हाँ तो दो बार आया है, तो मैंने अभी सेकंड वाले टर्म्स को नहीं लिया है, मैंने सिर्फ फर्स्ट वाले टर्म्स को लिया है। अगर मैं इन सबको एक साइड रख दूँ तो ये आ जाएगा पाँच की पावर दस, क्योंकि पाँच कितनी बार आया है, दस बार आया। अब जो नंबर्स बचेंगे वो क्या है, one into two into three into four into five into six into seven. तो बेसिकली ये one into two into three into four इस तरीके से बचेंगे, है कि नहीं, कहाँ तक, टेन तक। तो क्या ये टेन फैक्टोरियल नहीं हो गया, बोलिए क्या ये टेन फैक्टोरियल हो गया? अगर ये टेन फैक्टोरियल है तो टेन फैक्टोरियल में पाँच कितनी बार आएगा ये निकालना तो बहुत आसान है। दस को ऐसा लिखने का, पाँच यहाँ पर लिखेंगे दो बार, तो यहाँ पर सिर्फ ख़त्म हो गया। अब अगली बार पाँच से डिवाइड तो होगा नहीं, तो कितनी बार आएगा, केवल दो बार। यानी मैं यहाँ पर बोल सकता हूँ कि ये पाँच की पावर दस इंटू यहाँ पर पाँच की पावर दो है, तो कुल मिलाकर पाँच की पावर बारह, यानी पाँच आया है कितनी बार, बारह बार, तो क्या हमारा आंसर बारह हो जाएगा? क्या जीरोस भी बारह बार आएंगे? नहीं। यहाँ पर ध्यान से देखिए, इस सीरीज में पाँच तो बारह बार आएगा, पर क्या दो भी बारह बार आ रहा है? नहीं, दो बारह बार नहीं आएगा। अब मैं आपको बताता हूँ दो कैसे निकालना है। देखिए यहाँ पर तो दो हैं ही नहीं, टेन फैक्टोरियल में ही जितने दो हैं वो हैं, तो यहाँ पर हम लिखेंगे टेन और इससे डिवाइड करेंगे दो से, तो यहाँ पर आ जाएगा पाँच, फिर दो से डिवाइड करेंगे तो दो दूनी चार, फिर दो से डिवाइड करेंगे तो दो एकम दो, जो रिमाइंडर आ रहा है उसे छोड़ते हैं। तो कुल मिलाकर देखिए दो कितनी बार आया, आठ बार, यानी दो की पावर आठ ही आनी है। अब मुझे एक बात बताइए, पाँच भले ही बारह बार है, पर इसके साथ मल्टीप्लिकेशन के लिए दो तो केवल आठ ही बार है ना, तो इन बारह में से केवल आठ ही यूज़ हो पाएंगे ज़ीरोज़ बनाने के लिए, तो ज़ीरोज़ कितने होंगे, आठ होंगे, यानी ऑप्शन ए मेरा सही आंसर होगा। I hope आपको ये समझ में आ गया होगा। बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन था, कंसेप्चुअल था, यानी हर बार पाँच को लेकर ही नहीं चले जाना है कि पाँच की पावर इतनी है तो ज़ीरोज़ भी उतने होंगे, आपको दो भी देखना होगा। कई बार ये ऑब्वियस होता है कि दो की संख्या पाँच से ज़्यादा ही होगी, तो वहाँ पर हम दो को नहीं गिनते, बट जहाँ पर भी हमें डाउट हो कि हो सकता है कि दो की संख्या पाँच से कम भी हो सकती है, ऐसी जगह पर हमें दो भी गिन लेना चाहिए। चलिए अगले क्वेश्चन पर आते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए क्या लिखा हुआ है, शून्यकों की संख्या निकालें, two into four into six into eight into ten. तो यहाँ पर बेसिकली क्या चल रहा है, देखिए इवन नंबर्स हैं और ये दो एकम दो, दो दूनी चार, दो दिया छः, दो चौके आठ, दो पंजे दस, यानी यहाँ पर भी पिछले क्वेश्चन जैसी सीरीज ही चल रही है। कितनी बार आया है तो, तो देखिए दो एकम दो, दो दूनी चार, दो तिया छः, तो two into one into two into two into two into three, ऐसे करके ये टर्म गया है कहाँ तक, टू इंटू हंड्रेड तक। तब तो आखिरी में दो सौ बना है, यानी दो कितनी बार आया है, सौ बार आया है, तो ये टू की पावर हंड्रेड में पहले ही निकाल लेता हूँ। अब अंदर क्या बचा, one into two into three into four, ऐसे करके कहाँ तक जाएगा ये, हंड्रेड तक जाएगा। बोलिए क्लियर, बात समझ में आ गई। मैंने इस दो को, इस दो को पहली टर्म्स में जो जो मैंने दो लिखे थे ना उनको मैंने साइड में ले लिया, मल्टीप्लिकेशन सौ बार आया था तो दो की पावर सौ लिख दी। अब यहाँ पर ये जो टर्म है ये एक तरीके से हंड्रेड फैक्टोरियल है। अब आप खुद समझदार हैं कि दो की पावर सौ तो यहाँ दिख रही है, यहाँ से भी दो कुछ ना कुछ तो निकल जाएगा। तो अब आप खुद समझिए कि पाँच की पावर ज़्यादा होने वाली है दो की, तो आप खुद समझदार हैं कि यहाँ पे तो दो की पावर बहुत ज़्यादा हो जाएगी, तो मुझे गिनने हैं सिर्फ पाँच, क्योंकि जितने पाँच आएंगे उतने ही ज़ीरो भी बन पाएंगे। तो हंड्रेड फैक्टोरियल का पाँच निकालना बहुत आसान है, आपको भी पता है। पाँच से डिवाइड करेंगे ये बीस आएगा, फिर पाँच से डिवाइड करेंगे ये चार आएगा। अब ये फर्दर नहीं हो सकता, यानी कुल मिलाकर चौबीस ज़ीरो आएंगे, यानी ऑप्शन बी इसका सही होगा। I hope आपको ये बात समझ में आ गई होगी। चलिए अगले क्वेश्चन पर आते हैं।
अगला क्वेश्चन देखिए क्या लिखा है, शून्यको की संख्या ज्ञात करें। टेन की पावर वन इंटू टेन की पावर टू इंटू टेन की पावर थ्री इंटू टेन की पावर फोर, ऐसा करके टेन की पावर टेन तक जाना है। यानी टेन की पावर अगर मुझे पता है तो one plus two plus three plus four मैं ऐसे आराम से लिख सकता हूँ टेन तक। हमें पता है ना अगर बेस सेम हो और नंबर मल्टीप्लिकेशन में हो तो पावर्स ऐड हो जाती हैं, है कि नहीं। तो यहाँ पर वन से लेके टेन तक मुझे ऐड कर देना है और मुझे पता चल जाएगा जीरोस कितने आएंगे। तो कितने आएंगे, तो देखिए वन से लेके टेन तक जब आप ऐड करते हैं तो कितना मिलता है। यहाँ पर आपको सीधा से एक फॉर्मूला भी पता होना चाहिए कि n into n plus one upon two का कितने नंबर आप ऐड कर रहे हैं, तो दस, यानी एन की वैल्यू हो गई ten into eleven upon two, तो ये आ जाएगा फिफ्टी फाइव, यानी पाँच, दस की पावर फिफ्टी फाइव, यानी कितने जीरोस होने वाले हैं, पचपन जीरोस होने वाले हैं। ऑप्शन बी इसका सही आंसर होगा। I hope आपको ये बात समझ में आ गई होगी। और ये फॉर्मूला किसका है, ये है sum of n natural numbers, sum of first first n natural numbers, ठीक है, हमने ये सभी ने पढ़ रखा है, ये फॉर्मूला हमें पता होना चाहिए। तो कभी अगर आपके सामने दस की जगह बीस या तीस या चालीस पचास ऐसे नंबर्स आ गए जो आप ऐड नहीं कर सकते फिलहाल, तो आप इसे चलिए मैनुअली भी अलग अलग करके ऐड कर सकते थे, बट अगर कभी ऐसा नंबर आ गया कि ये हंड्रेड हो गया तो हम इसे ऐड नहीं कर सकते, तो कोई दिक्कत नहीं, आपको ये फॉर्मूला अगर पता है तो आप इजीली एडिशन निकाल सकते हैं। चलिए अगले क्वेश्चन पर आते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए क्या लिखा हुआ है, टू की पावर वन इंटू फाइव की पावर टू इंटू टू की पावर थ्री। तो बेसिकली करना कुछ नहीं है, यहाँ पर आप दो और पाँच को अलग अलग कर लें। दो की पावर देखिए यहाँ पर वन है, यहाँ पर थ्री है, यहाँ पर फाइव है, यहाँ पर सेवन है, यहाँ पर नाइन है, और सब मल्टीप्लिकेशन में बेस सेम है तो पावर्स ऐड हो जाएंगी। तो one plus three plus five plus seven plus nine इस तरीके से। इंटू फाइव के लिए भी सेम है, बेस सेम है सबका, सारे नंबर्स मल्टीप्लिकेशन में, तो जो पावर्स हैं वो ऐड हो जाएंगी। तो two plus four plus six plus eight plus ten, बोलिए क्लियर है, बात समझ में आ गई। अब आप सिंपल इनको ऐड कर लीजिए, नौ और एक दस, सात और तीन दस, तो ये बीस और पच्चीस, यानी दो की पावर ये हो जाएगी ट्वेंटी फाइव, ठीक है। यहाँ पर ये दस हो जाएगा, ये बीस हो जाएगा और ये तीस हो जाएगा, तो पाँच की पावर हो जाएगी तीस। अब मुझे एक बात बताइए, पाँच भले ही तीस बार है पर दो तो पच्चीस बार ही है, तो कितनी बार ज़ीरो बन पाएगा, तो पच्चीस बार ही ज़ीरो बन पाएगा, यानी ऑप्शन बी ट्वेंटी फाइव इसका सही आंसर होगा। I hope आपको ये बात समझ में आ गई होगी। चलिए अगले क्वेश्चन पर आते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए क्या दिया हुआ है, शून्यकों की संख्या ज्ञात करें। और यहाँ पर है वन की पावर वन इंटू टू की पावर टू इंटू थ्री की पावर थ्री इंटू फोर की पावर फोर इंटू फाइव की पावर फाइव, और इस तरीके से मुझे फोर्टी नाइन की पावर फोर्टी नाइन तक जाना है। अब बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन है, ध्यान से देखिएगा। वन की पावर वन, टू की पावर टू, बेसिकली यहाँ पर मुझे पता है कि दो तो मुझे ज़्यादा बार मिल जाएंगे, क्योंकि दो मुझे दो में भी मिलेगा, चार में भी मिलेगा, छः में भी मिलेगा, आठ में भी मिलेगा, तो दो तो मुझे मिल जाएंगे। मुझे गिनने हैं पाँच। तो देखिए पाँच कहाँ कहाँ मिलेगा, पाँच की पावर पाँच पर मिलेगा, फिर दस की पावर दस पर मिलेगा, फिर पंद्रह की पावर पंद्रह पर मिलेगा, फिर मुझे बीस की पावर बीस पर मिलेगा, पच्चीस की पावर पच्चीस पर मिलेगा, तीस की पावर तीस पर मिलेगा, पैंतीस की पावर पैंतीस पर मिलेगा, चालीस की पावर चालीस पर मिलेगा और पैंतालीस की पावर पैंतालीस पर मिलेगा। इसके बाद पचास आएगा, बट मुझे तो फोर्टी नाइन तक ही जाना था, तो मेरे लिए तो इतने ही काम के, ठीक है। यहाँ पर पाँच की पावर पाँच ही आएगी, यहाँ पर पाँच की पावर दस हो जाएगी। क्यों? क्योंकि दस को मैं क्या लिखूंगा, टू इंटू फाइव और इसकी पावर में है टेन, तो पाँच की पावर में दस हो जाएगा। इसी प्रकार यहाँ पर ये थ्री इंटू फाइव हो जाएगा, तो पाँच की पावर पंद्रह हो जाएगी, ठीक है। फिर यहाँ पर ये पाँच की पावर बीस हो जाएगी और पच्चीस पर थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा, पच्चीस को मैं पाँच इंटू पाँच लिखूंगा और इसकी पावर में पच्चीस है, तो यहाँ पर इस पाँच की पावर भी पच्चीस है और इस पाँच की पावर पच्चीस है और ये दोनों ऐड होके पाँच की पावर पचास बना लेंगे, ठीक है। समझ में आया? पच्चीस को पाँच का स्क्वायर बोलता हूँ ना, तो पाँच का स्क्वायर तो ये दो, तो पच्चीस दूनी पचास हो जाएगा। इस तरीके से भी देख सकते हैं। तो पाँच की पावर यहाँ कितनी आ जाएगी, यहाँ आ जाएगी तीस, पाँच की पावर यहाँ कितनी आ जाएगी, पैंतीस हो जाएगी, और यहाँ पर पाँच की पावर चालीस हो जाएगी और यहाँ पर पाँच की पावर पैंतालीस हो जाएगी, ठीक है। अब आप ध्यान से देखेंगे तो आपको पता चलेगा कि ये पाँच, दस, ये पंद्रह, ये बीस, बीस के बाद सीधा पचास आ गया। यानी इसको अगर मैं थोड़ी देर के लिए पच्चीस मान लूँ और एक अलग से पच्चीस साइड में रख लूँ तो ये एक एपी बन गया, बन गया एपी, है कि नहीं। पाँच, दस, पंद्रह, बीस, पच्चीस, तीस, पैंतीस, पैंतालीस, पचास, ये एपी बन गया। और एपी का सबमिशन यानी एपी को जोड़ना आसान होता है। तो देखिए पाँच प्लस दस प्लस पंद्रह प्लस बीस, इस तरीके से मुझे कहाँ तक जाना है, पैंतालीस तक जाना है। इस पच्चीस को मैंने अलग निकाल के रखा हुआ है। इसमें से अगर मैं पाँच कॉमन ले लूँ तो अंदर आएगा one plus two plus three plus four, इस तरीके से कहाँ तक आएगा, ये नौ तक आएगा, ठीक है। पैंतालीस में से पाँच कॉमन निकाल लूँगा तो नौ बचेगा। अब यहाँ पर मुझे one into one plus two plus three plus four n sum of n natural number का फॉर्मूला मैंने अभी आपको थोड़ी देर पहले बताया था, n into n plus one upon two होता है। मेरा लास्ट टर्म है नाइन, तो नाइन इंटू एन प्लस वन यानी टेन अपॉन टू, तो ये कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा पैंतालीस। तो पाँच इंटू पैंतालीस ये आ जाएगा इस सभी का सबमिशन या जोड़ने पर। कितना होता है पाँच इंटू पैंतालीस, तो ये होता है टू ट्वेंटी फाइव, ठीक है, टू ट्वेंटी फाइव। और ये पच्चीस और जोड़ना था तो इसमें पच्चीस और जोड़ दूंगा तो ये कितना हो जाएगा टू फिफ्टी, यानी कितने पाँच आएंगे तो पाँच की पावर टू फिफ्टी आएगा और दो तो मुझे इससे ज़्यादा ही बार मिल जाएंगे, यानी ज़ीरोस कितने बनेंगे टू फिफ्टी। ऑप्शन बी इसका सही आंसर होगा। I hope आपको ये क्वेश्चन समझ में आया हो, बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन था। चलिए अगले क्वेश्चन पर आते हैं। चलिए हम आ गए हैं हमारे आज के आखिरी क्वेश्चन पर। क्वेश्चन क्या लिखा है देखिए, शून्यकों की संख्या ज्ञात करें। यहाँ पर आप ध्यान से देखेंगे तो तीन की पावर एक सौ तेईस, तीन की पावर एक सौ बाईस, तीन की पावर एक सौ इक्कीस। अगर मैं यहाँ से तीन की जो सबसे छोटी पावर है वो कॉमन ले लूँ, यानी तीन की पावर एक सौ इक्कीस कॉमन ले लूँ, तो अंदर क्या बचेगा, यहाँ पर बचेगा तीन का स्क्वायर माइनस तीन की पावर एक माइनस वन। बोलिए क्लियर है।
यहाँ से अगर मैं दो की सबसे छोटी पावर यानी दो की पावर उन्नीस, एक सौ उन्नीस कॉमन ले लूँ तो अंदर क्या बचेगा, तो यहाँ पर बचेगा दो का स्क्वायर माइनस दो की पावर एक माइनस वन। बोलिए क्लियर है। यहाँ पर आप ध्यान से देखिएगा तो ये क्या है, नौ, नौ में से तीन और एक चार कुल मिलाकर गया तो कितना बचेगा, पाँच। ठीक है, तो ये है तीन की पावर एक सौ इक्कीस इंटू पाँच की पावर एक इंटू दो की पावर एक सौ उन्नीस इंटू ये चार में से तीन जाएगा तो एक बचेगा। अब मुझे एक बात बताइए, ज़ीरो कौन बनाता है, पाँच और दो। यहाँ पर दो भले ही कितने सारे हों तो इसके पास पाँच तो एक ही है, यानी ज़ीरो तो एक ही बन पाएगा, यानी ऑप्शन ए वन इसका सही आंसर होगा। तीन और एक से कोई लेना देना है ही नहीं। आई होप आपको ये क्वेश्चन समझ में आया होगा, और अगर आपको ये सेशन अच्छा लगा है तो इस वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा। हम मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक keep standing and stay safe. Thank you.